प्रफ़ाइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बढ़न को दबाईए और उसे दिवाने के बाद बैल आइकन के बढ़न को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे नमस्कर दोस्तो को बताएंगे बुद्वार के दिन भगवान गनेश जी की पूजा करते समय किन विशेस बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आपको जीवन में शुब फल मिलते रहें सबसे पहले आपको बता दें जो भी इंसान गनेश जी की सचे दिल से पूजा करता है तो उसके सभी र गनेश को प्रसिन करने के लिए गुड और धनिये का भोग लगाएं इसे शुब लाब की प्राप्ति होती है आप भोग में मोदक ये लड़ू का प्रसाद भी अर्पित कर सकते हैं दूजरा उपाय है दुरुवा शास्त्रों में दुरुवा को बहुत ही पवित्र माना गय बुद्वार के दिन जो भी इंसान भगवान गनेश जी को दुर्वा समर्पित करता है उसके घर में फैसों की कमी हमेशा के लिए दूर हो जाती है बुद्वार के दिन तुलसी का गिरा हुआ पत्तर धोकर खाना बहुत शुब होता है लेकिन ध्यान रखें भगवान दिन शुब होता है इस दिन हरे रंग का प्रियोग जरूर करना चाहिए आप चाहे तो इस दिन हरे वस्तर भी पहन सकते हैं बुद्वार को भगवान गनेश जी की पूजा करते समय ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सहा बुद्धाय नमहा मंत्र का जाप जरूर करें इसके लावा इस दिन ओम नमो भगवते वासु देवाय नमहा मंत्र का 108 बार जाप करने से मन को संतुष्टी मिलती है कर्ज मुक्ती के लिए बुद्वार के दिन सवा पाओ मुँ उबाल कर उसमे घी और शक्कर मिलाकर गाय को खिलाएं इसे जल्धी कर्ज से मुक्ती मिलती है इसके साथ इस दिन मुगदाल और तामे की वस्तूओं का दान करना शुब होता है जोतिश की माने तो बुद्वार के दिन भगवान गनेजी के साथ साथ बुद्ध ग्रह को भी समर्पित है इसलिए जिस भी जातक की कुंडिली में बुद्ध कमजोर है वो मंगल की रात को तामे के वर पानी भर कर रख दें और फिर उसे सुबह ग्रहन कर लें ऐसा करने से बुद्ध से जुड़े सभी रोग दूर होते हैं